दोस्तों, बाजार में मिलने वाली कई चीजें ऐसी होती हैं जिन्हें देख के हमारे मुंह में पानी आ जाता है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि आखिर इन्हें फैक्ट्रियों में कैसे तैयार किया जाता है? सबसे पहले बात करते हैं कि फैक्ट्रियों में केक कैसे बनाया जाता है। दोस्तों, जन्मदिन हो, पार्टी हो या फिर कोई अच्छा मौका, हम लोग केक जरूर काटते हैं। इसीलिए केक के साथ न केवल हमारा पैसा जुड़ा होता है बल्कि हमारे इमोशंस भी जुड़े होते हैं। तो चलिए देखते हैं कि कैसे फैक्ट्रियों में केक को तैयार किया जाता है। दोस्तों, केक बनाने वाली ये मशीनें अलग अलग आकार में केक्स को बनाती हैं। केक बनाने के लिए सबसे पहले चीनी और चीज को मिलाया जाता है। उसके बाद इसमें आटा ऐड कर दिया जाता है। मिक्सिंग मशीन की मदद से इन्हें आपस में अच्छी तरीके से मिलाया जाता है। इसके बाद केक के बेस को तैयार किया जाता है। केक के बेस को तैयार करने के लिए ये मिश्रण मशीन में डाला जाता है। ये मशीन आटे को पतला कर देती है। मशीन की मदद से इसके ऊपर सूखे आटे को छिड़का जाता है। आगे इस आटे को गोल आकार में काट लिया जाता है। दूसरी तरफ केक के दूसरे मिश्रण को तैयार किया जाता है। सूखे हुए आटे को एक सांचे में रखा जाता है और उसे ओवन में सिकने के लिए भेज दिया जाता है। केक का बेस तैयार होने के बाद उसे बाहर निकाल लिया जाता है और उसमें कई तरह के क्रीम्स लगाए जाते हैं। आखिर में इस मशीन की मदद से इसे अलग-अलग डिजाइन दिया जाता है और अपने अनुसार इसके ऊपर ऐसे फ्लेवर लगाए जाते हैं जो मार्केट में ज्यादा चलते हैं। दोस्तों, चिप्स जो हम सबका फेवरेट है, चलिए देखते हैं इसे फैक्ट्रियों में कैसे तैयार किया जाता है। इन्हें बनाने के लिए सबसे पहले फ्रेश आलू को एक चैम्बर में डाला जाता है। इस चैम्बर में आलू अच्छी तरीके से धुलता है और कन्वेयर बेल्ट की मदद से ये आलू ऐसे मशीन में चले जाते हैं जहां इनके स्लाइस कट जाते हैं। पहले तो इन स्लाइस को गर्म पानी में धुला जाता है ताकि आलू की गंदगी अच्छी तरीके से साफ हो जाए। ये कटे हुए आलू एक ओवन चैम्बर से गुजरते हैं जहां इन कटे हुए आलू में से अतिरिक्त पानी निकाल लिया जाता है। इसके बाद इस आलू को हाई टेम्परेचर वाली मशीन में भेज दिया जाता है। अच्छी तरीके से बेक होने के बाद इस आलू को नेक्स्ट मशीन में डाला जाता है जिसका नाम है स्पाइस चैम्बर, जहां इन पे मसाला छिड़का जाता है। टेस्टिंग प्रोसेस पूरा होने के बाद इन्हें पैकेजिंग मशीन की मदद से पैक कर दिया जाता है। दोस्तों, अब हम देखते हैं कि फैक्ट्रियों में Maggi कैसे तैयार किया जाता है। दोस्तों, Maggi हर किसी को पसंद होती है क्योंकि एक तो ये टेस्ट में बहुत बढ़िया होती है और दूसरा इसे बनाने के लिए केवल गर्म पानी की जरूरत होती है। Maggi बनाने के लिए सबसे पहले फैक्ट्रियों में गेहूं को पहुंचाया जाता है। उसके बाद जैसे लोग घर में आटा गूंदते हैं ठीक वैसे ही फैक्ट्री में आटा गूंदा जाता है। बस फर्क इतना है कि यहाँ आटा गूंदने के लिए मशीन का इस्तेमाल किया जाता है। उसके बाद इन्हें सीट के रूप में रोल कर दिया जाता है। फिर ये कटर सीट को Maggi के आइडियल डिजाइन में काट देता है। ये कटर नूडल्स को सामान्य भाग में काटते रहते हैं। नूडल्स कट जाने के बाद उन्हें स्टीम दी जाती है और उन्हें ठंडा होने के लिए डाल दिया जाता है। ठंडा होने के बाद नूडल्स को तकरीबन 80% तेल में कुक किया जाता है और फिर एक्स्ट्रा ऑयल को सुखा के उन्हें पैक कर दिया जाता है। चलिए दोस्तों, अब हम देखते हैं कि फैक्ट्रियों में आइसक्रीम कैसे तैयार की जाती है। गर्मी का मौसम हो या फिर ठंड का मौसम, आइसक्रीम खाने वाले दीवाने किसी भी मौसम में आइसक्रीम खा लेते हैं।
आइसक्रीम बनाने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है दूध। हर एक आइसक्रीम बनाने वाले कंपनी का दूध तैयार करने का अलग ही तरीका होता है, लेकिन उसके बाद का प्रोसेस सभी कंपनियों में एक जैसा होता है। सबसे पहले दूध तैयार किया जाता है और उसमें कुछ मिठास डाली जाती है। उसके बाद इस दूध को ठंडा किया जाता है। इसे इतना ठंडा किया जाता है कि ये दूध जम जाता है। फिर इसे आइसक्रीम के आइडियल डिजाइन में ढाल दिया जाता है। वहीं एक कटर इसे तेजी से काटता रहता है। आइसक्रीम बनाने के लिए जिन भी कन्वेयर बेल्ट का इस्तेमाल किया जाता है वो काफी ठंडा होता है, जिस वजह से आइसक्रीम पिघलती नहीं है। उसके बाद ये मशीन आइसक्रीम को पिघले हुए चॉकलेट में डिप करती है और उसे कुछ देर के लिए रेफ्रिजरेटर में ले जाती है, जहां ये आइसक्रीम पूरी तरीके से जम जाती है। जब ये आइसक्रीम अच्छी तरीके से जम जाता है तो उसे पैक कर दिया जाता है। दोस्तों, अब जानते हैं कुरकुरे बनाने के प्रोसेस के बारे में। 1999 में कुरकुरे मार्केट में आया था। उसके बाद से ही इसने भारतीय मार्केट में काफी धमाल मचाया। कुरकुरे बनाने की शुरुआत करने से पहले फैक्ट्री में चने का आटा, मकई का आटा और कई सारे मसाले लाए जाते हैं। फैक्ट्री में आते ही इन सभी चीजों का क्वालिटी चेक होता है। कुरकुरे बनाने के लिए इस्तेमाल होने वाली सभी चीजें सौ फीसदी शाकाहारी होती हैं। सबसे पहले गेहूं के आटे, चने के आटे और चावल के आटे को मिक्स किया जाता है। इसके बाद इस मिक्सचर को दूसरे मशीन में डाल दिया जाता है, जहां से वो कुरकुरे के आकार में बाहर निकलता है। कुरकुरे का शेप आने के बाद उसे ऑयल में फ्राई किया जाता है और इसमें कई तरह के मसाले ऐड कर दिए जाते हैं, जिसके बाद कुरकुरे पूरी तरीके से तैयार हो जाता है। उसके बाद बस इन्हें अलग अलग साइज के पैकेट में पैक कर दिया जाता है और मार्केट में भेज दिया जाता है। आइए देखते हैं फैक्ट्रियों में टमाटो सॉस कैसे बनाया जाता है। टमाटो सॉस बनाने के लिए सबसे पहले उम्दा क्वालिटी के टमाटर फैक्ट्रियों में लाए जाते हैं और इन्हें कन्वेयर बेल्ट की मदद से फैक्ट्रियों में ला के गर्म पानी से धुला जाता है। धुलाई होने के बाद इन टमाटरों का क्वालिटी चेक होता है। अच्छे क्वालिटी के टमाटर का इस्तेमाल सॉस के लिए किया जाता है। वहीं सड़े और कच्चे टमाटरों को बाहर कर दिया जाता है। इसके बाद इन टमाटरों को अच्छी तरीके से उबाला जाता है। फिर इन्हें एक ग्राइंडर में पेस्ट बनने के लिए भेज दिया जाता है। लगभग तैयार हो चुके पिसे टमाटर को मिक्सर में डाला जाता है, जहां इनमें कई सारी चीजें ऐड की जाती हैं, जैसे कि चीनी, पानी और इत्यादि। उसके बाद इन्हें पैकिंग के लिए आगे कन्वेयर बेल्ट में भेज दिया जाता है, जहां ऑटोमेटिक मशीन के जरिए इन्हें क्वांटिटी वाइज पैक किया जाता है। माचिस। दोस्तों, माचिस का इस्तेमाल आज भी बड़े पैमाने पे होता है। तो चलिए देखते हैं कि फैक्ट्रियों में माचिस को कैसे तैयार किया जाता है। माचिस बनाने के लिए सबसे पहले पेड़ का एक तना लिया जाता है। इसके बाद इस तने को मशीन में लगाया जाता है। यहाँ इस लकड़ी को एक पतली शीट का फॉर्म दिया जाता है। अब इस शीट को दूसरे मशीन में डाला जाता है, जहाँ यह शीट माचिस के तीलियों के साइज में कट जाती है। इसके बाद इन्हें एक जाली पे रखा जाता है, जहाँ अच्छे साइज और क्वालिटी के तीलियां एक तरफ आ जाती हैं। अब शुरू होता है इनके ऊपर मसाला लगाने का प्रोसेस। एक मशीन में इन सभी तीलियों को एक लाइन से सजा दिया जाता है और इन तीलियों को मसाले में डिप किया जाता है। जब ये तीलियां सूख जाती हैं तो इनकी पैकिंग कर दी जाती है।